भूटान, एक ऐसी सस्ती विदेश यात्रा जो होगी आपके बजट में। भूटान एक ऐसा देश है जो पूर्वी हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में स्थित है और दक्षिण एशियाई क्षेत्र में सबसे स्वच्छ देशों में से एक है। आपको बता दें कि Bhutan land of the thunder dragon के नाम से भी जाना जाता है। भूटान एक ऐसा देश है जिसका कोई औपनिवेशिक इतिहास नहीं है और वांगचुक परिवार ने इस देश में एकता बनाए रखी है। भूटान की सीमा भारत के सिक्किम, असम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश के राज्यों से लगी हुई है। आपको बता दें कि पर्यावरण की रक्षा भूटान का एक संवैधानिक दायित्व और यहाँ का 60 प्रतिशत हिस्सा आज भी जंगल है। भूटान दुनिया के ऐसे पहले कार्बन नेगेटिव देशों में से एक है जहाँ तंबाकू की बिक्री पर प्रतिबंध है। भूटान देश कई तरह के पर्यटन आकर्षणों से भरा हुआ है, जो प्रकृति प्रेमी लोगों के लिए स्वर्ग के समान है। बहुत से लोग इनकी प्राकृतिक सुंदरता की वजह से यहाँ पर यात्रा करना पसंद करते हैं। भूटान का प्राचीन इतिहास मिथक के रूप में है। अनुमानतः भूटान में 2000 ईसा पूर्व बस्तियाँ बसना शुरू हुई। दंत कथाओं के अनुसार इस पर सातवीं शती ईसा पूर्व में कूच बिहार के राजा का अधिकार था। किंतु नौवीं शताब्दी में यहाँ पर बौद्ध धर्म आने के पूर्व का इतिहास अधिकांशतः अज्ञात ही है। इस काल में तिब्बत में अशांति होने के कारण बहुत से बौद्ध भिक्षु यहाँ आ गए। बारहवीं शताब्दी में स्थापित हुआ द्रुकपा और कग्युपा संप्रदाय आज भी यहाँ का प्रमुख संप्रदाय है। इस देश का राजनीतिक इतिहास इसके धार्मिक इतिहास के निकट संबंध रखता है। सत्रहवीं सदी के अंत में भूटान ने बौद्ध धर्म को अंगीकार किया। अठारह में ब्रिटेन और भूटान के बीच सिंचुल संधि पर हस्ताक्षर हुआ, जिसके तहत भूटान के सीमावर्ती कुछ भूभाग के बदले कुछ वार्षिक अनुदान देने का करार किया गया। ब्रिटिश प्रभाव के तहत 1907 में वहाँ राजशाही की स्थापना हुई। तीन साल बाद एक समझौता और हुआ, जिसके तहत ब्रिटिश इस बात पर राजी हुए कि वे भूटान के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, लेकिन भूटान की विदेश नीति इंग्लैंड द्वारा तय की जाएगी। बाद में उन्नीस सैंतालीस के पश्चात यही भूमिका भारत को मिली। दो साल बाद उन्नीस सौ उनचास में भारत भूटान समझौते के तहत भारत ने भूटान की वो सारी ज़मीन उसे लौटा दी जो अंग्रेज़ों के अधीन थी। इस समझौते के तहत भारत को भूटान की विदेश नीति एवं रक्षा नीति में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका दी गई। भूटान का सबसे आकर्षण स्थल पारो। पारो भूटान की पारो घाटी में एक स्थित छोटा सा शहर है, जो 155 मंदिरों और मठों का घर है। पारो भारी संख्या में दुनिया भर के पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करता है। पारो चू नदी के तट पर लगभग 2280 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जो बारह वर्ग मीटर क्षेत्र में फैला हुआ है।
आपको बता दें कि पारो में भूटान का एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी है और इसे धरती पर उतरने के लिए सबसे चुनौतीपूर्ण हवाई अड्डा माना जाता है। पारो कई सारे आकर्षणों से भरा हुआ है। यहाँ की यात्रा करने के लिए हर किसी को ज़रूर जाना चाहिए। भूटान के प्रतिष्ठित मठों में से एक टाइगर का घोंसला मठ है, जो पारो शहर में एक चट्टान पर स्थित है। इसके अलावा पारो में ऐसी कई जगह जो पर्यटकों द्वारा सबसे ज़्यादा देखी जाती है, जिनमें मठों से लेकर कई म्यूज़ियम के नाम शामिल हैं। पारो की घूमने लायक जगह में से रिंगपोंग, डंगजोंग, भूटान नेशनल म्यूज़ियम और पारो वीकेंड मार्केट के नाम शामिल हैं। पारो पर्यटन में घूमने लायक जगह चेले ला पास, भूटान का राष्ट्रीय संग्रहालय, tiger nest monastery, Rinpung Dzong, किला गोम्बा, जंगल सरू लखांग। भूटान का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल थिम्फू। थिम्फू को भूटान के केंद्र के रूप में जाना जाता है, जो देश के मध्य पश्चिमी भाग में स्थित है। आपको बता दें कि थिम्फू भूटान की राजधानी भी है, जिसे पुनाखा के बाद वर्ष 1961 में राजधानी घोषित किया गया था। यह भूटान में एक ऐसी जगह है जिसे अपनी नाइट लाइफ के बारे में जाना जाता है। थिम्फू देश की एक ऐसी जगह है जहाँ आज भी भूटानी परंपराएँ कायम हैं, क्योंकि इसमें बुद्ध डोरडेनमा जैसी विभिन्न वास्तुकलाएँ संरचनाएँ हैं जो थिम्पू में प्रवेश के दौरान देखी जा सकती हैं। यहाँ पर textile museum, library, art school and weekend market यहाँ के प्रमुख आकर्षण हैं। थिम्पू पारो इंटरनेशनल से एक घंटे की ड्राइव पर स्थित है, जो परंपरा और आधुनिकता दोनों का मिश्रण है। थिम्पू एकमात्र ऐसी राजधानी है जहाँ पर कोई ट्रैफ़िक लाइट नहीं है। थिम्पू में देखने लायक जगह त्रशीछोड़ डिजोंग, चंगंखा लखांग, टेंगो गोम्बा, मोतीथांग मोतीथांग टेकन प्रिजर्व, डेचन फोडरंग, भूटान का राष्ट्रीय पुस्तकालय, simply Bhutan, national institute of Zorig Chusum. Wangdue Phodrang. Wangdue Phodrang Bhutan के सबसे बड़े जिलों में से एक है, जो मठों और मंदिरों से लेकर वन्यजीव और देहाती गाँवों से भरा हुआ है। वांगड्यू फोडरंग उत्तर में वांगचुक सेंटेनियल पार्क और दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में जिग्मे दोरजी नेशनल पार्क के साथ कई पौधों और जानवरों की प्रजातियों का घर है। यहाँ पर पर्यटक आर्किड, रोडोडेंड्रोन, ब्लू पॉपी और red panda, snow leopard, blue sheep और ब्लैक बियर जैसे दुर्लभ जानवरों को देख सकते हैं। वांगड्यू फोडरंग पर्यटन प्रकृति प्रेमियों के घूमने के लिए एक बहुत अच्छी जगह है। अगर आप भूटान की यात्रा करने के लिए जा रहे हैं तो आपको वांगड्यू फोडरंग के पर्यटन स्थलों की यात्रा करने के लिए अवश्य जाना चाहिए।
वांगड्यू फोडरंग के प्रमुख पर्यटन स्थल हैं जिग्मे सिंगये वांगचुक नेशनल पार्क, फोबजीखा घाटी, शाह राडप का मंदिर, रिंचेगांग गाँव, अधा और रुखा विलेज, जकर पर्यटन, वांगड्यू फोडरंग, डिजोंग, जकर टूरिज़्म। जकर चोखोर घाटी की तलहटी में बसा बुमथांग में सबसे बड़ी और सबसे खूबसूरत घाटी है। आपको बता दें कि जकर को लिटिल स्विट्जरलैंड के रूप में भी जाना जाता है। जकर बुथांग ज़िले का प्रमुख प्रशासनिक शहर है। यह जगह मठों और डिजोंग्स के साथ बिंदीदार वृक्ष पर्वत श्रृंखलाओं से घिरी हुई है, जिसकी वजह से यह इतिहास प्रेमियों और प्रकृति प्रेमियों दोनों के लिए एक आदर्श जगह है। जकर कई ऐतिहासिक और पवित्र स्थलों से भरा हुआ है। इसे भूटान में बौद्ध धर्म की उत्पत्ति का बिंदु माना जाता है। अगर आप भूटान में किसी प्राकृतिक जगह की यात्रा करना चाहते हैं तो आपको जकर की यात्रा ज़रूर करना चाहिए। पर्यटन स्थलों की यात्रा करने के लिए यहाँ पर यात्री अन्य गतिविधियाँ जैसे ट्रैकिंग, माउंटेन बाइकिंग का भी मज़ा ले सकते हैं। जकर के पर्यटन स्थल जकर डिजोंग, चक लखंग, मेबर तसो, खरचू गोम्बा, द्रांगचेल गाँव, तांग घाटी, कोचोंगसम लखंग आदि। फुटशोलिंग भूटान का सबसे बड़ा शहर जो भारत के राज्य पश्चिम बंगाल से अपनी सीमा को साझा करता है। यह कोलकाता और सिलीगुड़ी के यात्रियों के लिए एक प्रवेश बिंदु के रूप में सेवा करता है और भूटान का एक महत्वपूर्ण आर्थिक केंद्र है। फुटसोंग भूटान के अधिकांश शहरों की तुलना में अधिक विकसित है और इसके बाद भी यह कई प्राकृतिक आकर्षणों से भरा हुआ है। अपनी फुटसोलिंग यात्रा के दौरान पर्यटक जंगटो पेलरी लखंग, करबंदी मठ, भूटान गेट और खरबंडी गोम्बा की यात्रा कर सकते हैं। जंगटो पेलरी लखांग एक छोटा सा मंदिर है जो गुरु रिनपोचे को समर्पित है। यहाँ स्थित भूटान गेट भारत से प्रवेश के लिए प्रमुख प्रवेश द्वार है, जो पारंपरिक भूटानी वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। फुटशोलिंग के पर्यटन स्थल भूटान गेट, जंगटो पेलरी लखांग, आमोछू क्रोकोडाइल ब्रीडिंग सेंटर, करबंदी मठ, तरसो नदी। पुनाखा भूटान के 20 जिलों में से एक है, जो समुद्र तल से 1200 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और हिमालय का एक अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करता है। पुनाखा 1955 तक भूटान की पूर्व राजधानी थी।
जिसे बाद में थिम्पू को बना दिया था। आपको बता दें कि यह जगह माउंटेन बाइकिंग और ट्रैकिंग के लिए एक उत्कृष्ट स्थान है। इसके अलावा यहाँ भूटान का सबसे लोकप्रिय साहसिक खेल रिवर राफ्टिंग पोचू नदी में किया जाता है। अगर आप भूटान की यात्रा करने जा रहे हैं तो आपको पुनाखा की यात्रा के लिए भी अवश्य जाना चाहिए। पुनाखा पर्यटन में घूमने लायक जगह। पुनाखा डिजोंग, मोचू नदी, पुनाखा सस्पेंशन ब्रिज, पुनाखा गाँव, जिग्मे दोरजी नेशनल पार्क, दोचुला दर्रा, खानसम यूली नामग्याल चोर्टन, सांगचे दोरजी लुहड्रुप नन्नेरी। बुमथांग। बुमथांग चार खूबसूरत पहाड़ियों का घर है। यहाँ पर कई प्राचीन मठ और मंदिर स्थित हैं। बुमथांग भूटान में यात्रा करने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है, जो अपने धर्म, आध्यात्मिकता और इतिहास के लिए जाना जाता है। कुर्जी और तमसिंग लखंग यहाँ के प्रमुख दर्शनीय स्थल हैं और इसके अलावा पर्यटक पहाड़ी पर ट्रैकिंग जैसे काम भी कर सकते हैं। बुमथांग में हर साल फरवरी में भूटानी खाना बदोश समारोह का आयोजन किया जाता है। बुमथांग के पर्यटन स्थल खुर्जे लखंग मंदिर, जकर दिजोंग, जम्बे लखांग, तमसिंग लखांग, जलती हुई झील, उरा घाटी, ओजेन चोलिंग पैलेस संग्रहालय, कोचोंगसम लखंग, फोबजीखा घाटी। वांगड्यू फोडरंग में काले पहाड़ों की पश्चिम ढलानों में एक कटोरे के आकार की घाटी है, जो हरे भरे खेतों के मनमोहक दृश्य प्रस्तुत करती है। आपको बता दें कि यह घाटी लुप्त प्राय काली गर्दन वाली क्रेन का घर है, जो सर्दियों के दौरान इस क्षेत्र में आती है। फोबजी का घाटी, जिसे गंगटी भी कहा जाता है, यह देश की कुछ ग्लेशियल घाटियों में से एक है। जिग्मे सिंग्ये वांगचुक नेशनल पार्क की सीमा से लगी यह घाटी समुद्र तल से 3000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जिसकी वजह से यहाँ काफ़ी ठंड है। फोबजी का घाटी भूटान की एक बहुत ही खूबसूरत जगह है, जहाँ पर पर्यटक ट्रैकिंग का मज़ा भी ले सकते हैं। सीधे शब्दों में कहें तो फोबजी का घाटी वर्ल्ड वॉचर्स और ट्रैकर्स के लिए एक स्वर्ग है। यहाँ पर शानदार तस्वीरें भी क्लिक कर सकते हैं। यह घाटी कई तरह से सांस्कृतिक स्थलों से भरपूर है, जिनकी यात्रा आपको अवश्य करना चाहिए। फोबजी का घाटी के पर्यटन स्थल, गंगते गोम्बा, न्योलिंग डेचनिंग मंदिर, खिवंग लखंग, Gangti nature trails, Kujang Choling Sheda Ha valley tourism.
हा वैली भूटान के सबसे छोटे ज़िले के रूप में जाना जाता है। यह भूटान के दक्षिण पश्चिम में स्थित सबसे खूबसूरत स्थानों में से एक है, जो प्रकृति प्रेमी और ट्रैकर्स के लिए बेहद अच्छी जगह है। इसके अलावा यह दुनिया की एकमात्र ऐसी जगह है जहाँ पर क्रीम रंग का ब्लू पॉपी देखा जा सकता है। यह जगह काफ़ी कम आबादी वाला क्षेत्र है और खाना बदोश चरवाहों का घर है। हा वैली पारो से 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहाँ चेलेला दर्रा के माध्यम से पहुँचा जा सकता है। इस क्षेत्र के आसपास भूटान के सबसे अच्छे ट्रैकिंग ट्रेल्स और माउंटेन बाइकिंग ट्रेल्स का आयोजन भी किया जाता है। अगर आप हा वैली की यात्रा करने का विचार बना रहे हैं तो यहाँ जाने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से नवंबर तक का है। त्राशीगांग भूटान का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, जिसे ईस्ट का गहना भी कहा जाता है। आपको बता दें कि त्राशीगांग भूटान का एक ऐसा खूबसूरत हिल स्टेशन है, जो 600 मीटर से लेकर 4000 मीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। त्राशीगांग यह भूटान का सबसे बड़ा जिला है, जो बेहद खूबसूरत और शांत है। यह भूटान में व्यापार के लिए भी प्रसिद्ध है, जो असम और तिब्बत के बीच व्यापार मार्ग पर एक महत्वपूर्ण व्यापार केंद्र है। त्राशीगांग में ऐसे कई पर्यटन स्थल हैं जहाँ पर आप अपनी यात्रा के दौरान जा सकते हैं। त्राशीगांग डिजोंग एक किला है, जो यहाँ के सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है। इसके साथ ही ज़िले का अपना घरेलू हवाई अड्डा योनफुला हवाई अड्डा भी है। भूटान की सबसे बड़ी नदी डांगमे छू भी यहाँ से होकर बहती है, जो कई आकर्षक दृश्य प्रस्तुत करती है। अगर आप भूटान के पर्यटन स्थलों की यात्रा करने की योजना बना रहे हैं तो त्राशीगांग और इसके लोकप्रिय स्थलों की भी यात्रा कर सकते हैं। त्राशीगांग के पर्यटन स्थल। त्राशीगांग दिजोंग, इसके टेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, डगमे छू। भूटान के बारे में कुछ खास बात है। भूटान को the land of thunder dragons कहा जाता है। वहीं इसका नाम द्रकयू है, जिसका मतलब होता है ड्रैगन का देश। गजब तो यह है कि भूटानी लोग अपने घरों को ड्रकयूल कहते हैं, जिसका मतलब है बर्फीले ड्रैगन का घर। नंबर दो, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस देश में 1974 तक विदेशियों के घूमने पर पाबंदी थी। 1974 में पहले विदेशी पर्यटकों को घूमने की आज़ादी मिली, वो भी आमंत्रण मिलने के बाद। आज भी यहाँ विदेशी सैलानियों का प्रवेश नियंत्रित संख्या में ही हो पाता है।
नंबर तीन, मानिए आप दिल्ली घूम रहे हो और आपको एक भी ट्रैफ़िक लाइट ना मिले तो आप चौंक जाएँगे। लेकिन भूटान की राजधानी थिम्पू में ऐसा ही है। वहाँ ट्रैफ़िक लाइट की जगह ट्रैफ़िक ऑफिसर होते हैं। हालाँकि एक समय में यहाँ पर सड़कों पर रेड लाइट लगाई गई थी, लेकिन लोगों के विरोध के बाद इसे हटा दिया गया। नंबर चार, गंगखार पुनसुम। यह भूटान का सबसे ऊँचा पर्वत है। लोगों की मान्यता के अनुसार यह काफ़ी पवित्र है और यहाँ किसी को भी जाने की आज़ादी नहीं है। नंबर पाँच, टीवी पर बैन। हाँ, आपने सही सुना। भूटान में 2001 से पहले तक टीवी और इंटरनेट प्रतिबंधित था। नंबर छह, यहाँ एक ही साथ राजशाही और लोकतांत्रिक व्यवस्था है। यहाँ पहला चुनाव 2008 में कराया गया था। नंबर सात, भूटान का मुख्य आर्थिक सहयोगी देश भारत है, क्योंकि तिब्बत से लगने वाली सीमा को भूटान ने बंद कर रखा है। नंबर आठ, यहाँ प्लास्टिक की थैलियाँ प्रतिबंधित हैं। नंबर नौ, भूटान दुनिया का अकेला ऐसा देश है जिसने 2004 से तंबाकू पर पूरी तरह बैन लगा दिया है। वहीं शराब और ड्रग्स अभी भी परेशानी का कारण बने हुए हैं। नंबर दस, यहाँ समलैंगिकता गैरकानूनी है, वहीं बहुविवाह प्रतिबंधित नहीं है। भारतीयों को वीज़ा की ज़रूरत नहीं। हिमालय की प्राकृतिक खूबसूरती, शांति और सुकून देने वाली बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री और हमेशा खुश रहने वाले लोग, यह सब भूटानियों की खासियत है, जिस वजह से टूरिस्ट भूटान घूमना पसंद करते हैं। भूटान घूमने आने वाले पश्चिमी देशों के लोगों को 250 डॉलर प्रतिदिन के हिसाब से टूरिस्ट टैक्स देना पड़ता है। हालाँकि भारत के लोग लकी हैं, जिन्हें भूटान जाने के लिए ना ही वीज़ा की ज़रूरत है और ना ही उन्हें किसी तरह का अतिरिक्त टैक्स देना पड़ता है। ऐसे में अगर आप भी भूटान जाने का मन बना रहे हैं तो ट्रिप प्लान करने से पहले इन बातों का ध्यान रखिए। करेंसी। वैसे तो भूटान की लोकल करेंसी गल्ट्रम है, जो भारतीय रुपए के बराबर ही है, और भारत का रुपया भी भूटान में आसानी से चल जाता है। लिहाजा भूटान जाने से पहले आपको अपनी करेंसी बदलवाने की ज़रूरत नहीं। भूटान में कम ही जगहों पर कार्ड एक्सेप्ट किया जाता है, लिहाजा आपको साथ कैश लेकर जाना होगा। कपड़े और जूते। भूटान का मौसम गर्मी का हो या फिर सर्दी का, यहाँ एक ही दिन में अचानक तापमान में 10 से 15 डिग्री का अंतर आ जाता है। लिहाजा गर्मी के मौसम में भी अपने साथ हल्के गर्म कपड़े ज़रूर रखें। गर्मी के मौसम में यहाँ का तापमान 27 डिग्री के आसपास रहता है, जबकि शाम में अगर बारिश हो जाए तो 12 डिग्री तक आ जाता है। लिहाजा शाम और रात की हल्की ठंड में पहनने के लिए आप अपने साथ हल्का जैकेट, स्वेटर ज़रूर रखें।
भूटान में ट्रैवल करते वक्त आपको पहाड़ों पर, मोनेस्ट्रीज में और कई दूसरी जगहों पर काफ़ी चलना पड़ता है। ऐसे में कंफर्टेबल जूते पहने जिनसे पैरों में तकलीफ़ ना हो। भूटान जाने का बेस्ट समय बसंत ऋतु में अप्रैल से जुलाई और शरद ऋतु में सितंबर से नवंबर के बीच है। इन महीनों में बड़ी संख्या में टूरिस्ट भूटान आते हैं, क्योंकि इस दौरान भूटान में सेचू फेस्टिवल, जिसे फेस्टिवल ऑफ़ डांसेस भी कहा जाता है, का आयोजन होता है। वैसे लोग जो ट्रैकिंग में दिलचस्पी रखते हैं या फिर शांति की तलाश में जाना चाहते हैं, उन्हें मार्च से मई के महीने के बीच भूटान जाना चाहिए। वैसे आप चाहें तो मानसून के सीज़न में जुलाई अगस्त के दौरान भी भूटान जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ बारिश बहुत ज़्यादा नहीं होती। भारत से भूटान कैसे पहुँचे? जयगांव भारत भूटान सीमा पर स्थित एक भारतीय शहर है, जो भूटान के फुटशोलिंग से लगा हुआ है। भूटान में प्रवेश करने के लिए परमिट प्राप्त करने की सभी प्रक्रियाएँ यहाँ अव्रजन कार्यालय में की जाती हैं। भूटान पहुँचने का सस्ता विकल्प। अगर आप भूटान के लिए एक सस्ती और आरामदायक यात्रा करना चाहते हैं तो बता दें कि आप भारत के किसी भी शहर से बागडोगरा के लिए फ़्लाइट ले सकते हैं। यहाँ उतरने के बाद आप जयगांव के लिए टैक्सी किराए पर ले सकते हैं, जिसके लिए आपको लगभग पैंतीस सौ रुपए किराया देना होगा। बागडोगरा से जयगांव पहुँचने में लगभग चार से पाँच घंटे लगते हैं। इसके बाद आप जयगांव से फुटशोलिंग की यात्रा कर सकते हैं। अपनी खुद की कार या मोटर बाइक से भूटान कैसे पहुँचे? अगर आप भूटान की यात्रा अपनी खुद की कार या बाइक से करना चाहते हैं तो आप 1000 से 1200 रुपए के शुल्क का भुगतान करके फुटशोलिंग में क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय से वाहन के परमिट प्राप्त कर सकते हैं। हवाई मार्ग से भूटान कैसे पहुँचे? पारो अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा भूटान का एकमात्र हवाई अड्डा है। यह देश के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। बैंकॉक, दिल्ली, कोलकाता, बोधगया, बागडोगरा, गुवाहाटी, काठमांडू और ढाका से जुड़ा हुआ है। ड्रक एयर भूटान का एकमात्र एयरलाइन है, जो भूटान पारो से दिल्ली, बागडोगरा, कोलकाता, बैंकॉक, गया, ढाका और काठमांडू के लिए नियमित उड़ानें संचालित करता है। भारत से भूटान की यात्रा करने के इच्छुक लोगों को यह बता दें कि बागडोगरा भारत में पारो का निकटतम हवाई अड्डा है और यह भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। सड़क मार्ग से भूटान कैसे जाएँ? भारतीय पर्यटक भूटान तक बस द्वारा भी पहुँच सकते हैं। भारत से भूटान के लिए कोलकाता, सिलीगुड़ी, हासीमारा से जयगांव फुटसोलिंग तक बसें उपलब्ध हैं। टिकट की कीमतें लगभग 500 से 800 के बीटीएन होती हैं, जो कि भूटान की मुद्रा है।